शिमारू विंटिट्स से सारे अबडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्लिक कीजिए हुआ प्लिक कीजिए. झाल झाल कर सब कर दो कर दो कि लुट करें था हुआ..! हुआ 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 है देख ये चानत हर्टेम नहीं आना सकता हां आज अपने घर का बरतन बेज़ दे पेपर बातली बेज़ दे कपड़ा बकत बेज़ दे और सब नौ नुमर के गोड़ पे लगा दे हां अपना रेस वाला बोला है कि नौ नुमर का गोड़ा आना अच मंगता है हां अरह हां प्य मिल गया मैं कहता हूं मिल गया इत्ते दिनों की तलास के बाद आज मिल ही गया हाय राम काहे को कान खाय जाते हो आखिर क्या मिल गया तुम्हारे घोड़ा घोड़ा तुम कहीं घास तो नहीं खा गया यहां अपने पेट तो भरते नहीं और तुम्हा घोड़ा लिया आते हो कहां तो एक नौकरी नहीं दिखती थी और अब तो भगवान कसम दो-दो खाली पड़ी है, दो-दो हाई राम काशिनात, जल्दिया न मंगता है भाई अर अभी आँ भाई, रोटी कहा आए जी अरी कहा मर गई अरी गवरी, अरी हो गवरी अभी रोटी बेली जा रही है भगवान कसम इस घर में टेमपर कुछ तयारी नहीं रहता जी यहां आज से घोड़ा जोड़ा निकला जा रहा है एक मिनिट की भी देर हो गई तो सब चोपट हो जाएगा भगवान कसम सब चोपट हो जाएगा यह छोगरे किसी काम के नहीं है मैं सबेरे से चिला रही हूँ जल्दी से रोटी डाल ले लेकिन इसके तो हाट तूटे हुए है अजी सुनती हो जी आई आई क्या है मैंने कहा वो तेरे पाद थोड़े पैसे है पैसे कहे के लिए अरे टेक्सी के लिए जीद दिखावट का जमाना है जीद दिखावट का क्या वो चपल फट फट करते करते जाओ तो तीसरी रुपए की तंखा भी नहीं मिलती और टेक्सी बेटकर रॉब सजाओ तो फॉरां सो रुपए की मिल जाए क्या लेकिन मेरे पास तो फुटी कॉडी मिल गी है गौरी तरी तंखा मिल गई नहीं चाचा शाद शाम को मिल जाए लेकिन मुझको तो इस तेम जरूरत है ये कड़की भी क्या बुरे टेम पे आती है जी चलो बेटा काशना जो होगा देखा जाए चाचा, तुम्हार खा ना? है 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 फिर पीछे से आवाजदेर ढाली मने कित्ती बेर कहाया के बाहर जाया थे तेम पीछे सा मत बुलाया थे ऐसे मेश काम को जा रहा हूँ जय हो जय हो, जय हो, जय हो तु बांस भरकी हो गई और अभी अकल नहीं आई उसलिए काम तलाश करते अपना चपल तोड़ डाला और आज कुछ पता चला तो विचारे को बिना खाय जाना पड़ा और फिर पीछे उसे पुकार लिया अरी कल मुही, तू कब समझेगी आखिर मैं तो खाट पर पड़ी हूँ और तू वकष से रोटी भी नहीं बना सकती तेरे को काहे के लिए पाला पोसा है फासी देने के लिए मुझे पता नहीं था कि चाचा इतनी सबेरे जा रहा है ना, तेरे को तो कुछ पता रहता भी है बस, दिन भर महरानी बनी फिरती रहती है और कुछ आता है तेरे को तू ने जब से इस घर में पैर डाला है आफ़त पर आफ़त ला रही है जब तक हमारा सत्या नास नहीं होगा तेरे को चैन नहीं पढ़ने का राम जाने वह कौन सी बुरी घड़ी थी जो तेरे को उठा कर यहां लाए अच्छा होता जो वही पड़ी-पड़ी मर जाती अब ऐसे क्या खड़ी काम पर नहीं जाएगी क्या आब नौकर भी खोगे रहेगी जा काम पर अभी यह सब रहने दे काम पर जा अली जल्दी कर हो उठा फरी धीडी l अज कोई कहानी सुनाओ न दिदी अभी कहानी नहीं सुनाऊँगी बबा मैं तो काम पे जा रहे हैं तुम काम पर तो रोज जाती हो दिदी या आज ना जाओ आज कैसे ना जाओ अगर काम पर ना जाओ तो नोकरी चली जाएगी तो जाज़र उससे क्या होता है? अहा, उससे क्या होता है? अगर नौकरी नहीं तो तनखा नहीं, तनखा नहीं तो खाना नहीं सर कहानी नहीं, कहानी भी नहीं कहानी सुनाओंगी, लेकिन अभी नहीं, जब वापस आओंगी तो जुरूर सुनाओंगी पूने दुवाने बीबी जी अब वक्त हुआ तेरे आने का? मैं तो रोज इसी वक्त आती हूं बीबी जी क्या? तो मैं क्या जूट कहती हूं? मेरे सामने मूँ खौलती है बेशरम मैंने तुझे काम के लिए रखा है या गजबार की जबन चलाने के लिए मुझे ऐसे मूँ फाट लड़की की जुरूरत नहीं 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 बीबी जी मुझे माफ कर दीजे फिर कभी ऐसा नहीं होगा अच्छी बात है इस बार तो छोड़ देती हूं लेकन याग अख फिर कभी ऐसा किया तो चुटिया पकड़ कर बाहर कर दूँगी समझे खगोरी तोरे नैनों के बान देख गोरी गम मत खाए बावरी तू इस तरह से गम खाएगी तो तेरी इस खबसूरती को घुन लग जाएगा देख अपनी मलकिन का ये पेच है न जरह धीला है तू भी अपने कानों के पेच धीले कर ले इस कान से सुनी और इस से निखाल दू है है डाटा किसीने और गुस्सा किसी पर बनारसी दास के लड्डू का भी जवाब नहीं है वह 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 ले चक के देख तेरी कसम सेहत बन जाएगी जीओ तेरी कसम गुस्से में कितनी खुबसूरत लगती है तू सेच तेरी कसम अब ये बकवास बन करेगा या नहीं नहीं तो अभी जाके बीबी जी से कह दूँगे अरी बीबी जी को का है पुबीच में घसीटी है गौरी मामला तो हम दोनों का है गौरी तुझे क्या मालम मुझे तेरा कितना ख्याल रेता है ए अरी क्या ग्राद क्या क्या तोड़ा है बेवाकोफ तुने मेरी सबसे इच्छे चायदा नहीं तोड़ डाली सारा सेट उठा कर बेकार कर दिये तेरे हाथ है ये चल नहीं मैं तुझे फुलिस के हवाले करदूगी नहीं नहीं बीपीजिर मुझे माफ करदीजिये पुलिस के हवाले ना कीजिये मैं पैसे दे दूगी पैसे tay चोकरी और तूबeda इसके पैसे देगी जानती है इसकी कीमत क्या है जो आप कहे, मेरी तंखा में सिकाच लीजे तेरी तंखा क्या सौ संकड़े है इसके दाम पूरे करने के लिए तुझे महीनों काम करना पड़ेगा हाँ मैं करूंगी लेकिन मुझे पुलीस के हवाले न कीजे मुझे माफ कर दीजे बीबी जी, मैं आपके हाँ जोडती हूँ तुने चस्ते इस घर में पैर डाला है, आफ़द पर आफ़द ला रही है जब तक हमारा सतिया नास नहीं होगा, तेरे को चैन नहीं पढ़ने का वाम जाने वो कौन सी बुरी घड़ी थी, जो तेरे को उठा कर यहां लाए चाह होता जो वही पड़ी-पड़ी मर जाती दिदी, थोड़ा मुझे भी दे दो देख, सब खाली है तुमने सब खाली है, दिदी, मेरे लिए थोड़ा भी नहीं रख बरतन खाली, दिदी का पेट खाली, छोटी का पेट खाली चल, आज कहानी खूब जमेगी चल आज कहानी सुना देदी देखो, आज राजा की कहानी नहीं, राने की कहानी नहीं और परी की भी कहानी नहीं आज कहानी होगी अरे, तेरी गुड़िया को क्या हो गया गुड़िया तूट गए दिदी तूट गए अच्छा, आज तुम्हें इस छोटी सी गुड़िया की कहानी सुनाती हूँ सुनो छोटी सी गुड़िया की लंबी कहानी जैसे तारों की बात सुने रात सुहानी सुनो छोटी सी गुड़िया की कहानी ओ, जिसी पिसमत में गम के बिछोने थे आसों ही खिलोने थे दर्द ही सखिया थे दुख भर अखिया थे घर भी न था कोई और दर भी न था कोई और दर भी न था कोई और दर भी न था कोई भरे आचल में हम छुपाए आँखों में पानी सुनो छोटी सी गुडिया की लंबी कहानी सुनो छोटी सी गुडिया की कहानी दिल में ये अर्मान थे एक छोटा सा बंगला चांद से धरते पर सुने का जंगला हो दिल में ये अर्मान थे एक छोटा सा बंगला हो छांद से धरते पर सुने का जंगला हो फेलो हो जीवन की अहा मेल ओ जीवर्के फेलू हो जीवन के गया बचपन तो आसु भरी आई जवानी सुनो छोटी सी गुडिया की लंबी कहानी सुनो छोटी सी गुडिया की कहानी चांद का डोला हो और विजली का बाजा हो दोले में रानी हो और भोड़े पे राजा हो प्यार के रुस्ते हो और फूल बरसते हो और फूल बरसते हो बनना चाहती थी एक दिन वो तारों किरानी सुनो छोटी सी गुडिया की लंबी कहानी सुनो छोटी सी गुडिया की कहानी उसके बाद क्या हुआ दिए उसके बाद तूते पल भर मी सपनों के मूती भी ही लुट गई जोती भी रह गए अंधेरे उजडे हुए सवेरे बात ये पूरी थी और फिर भी अधूरी थी ये फिर भी अधूरी थी होगा अनजाम क्या ये खबर खुद भी न जानी सुनो छोटी सी गुडिया की लंगी कहानी जैसे तारों की बात सुने रात सुहानी सुनो छोटी सी गुडिया की कहानी गवरी ओ गवरी तेरी तंखा मिल गई अरे तुब क्यों है बोलती क्यों नहीं तंखा किदे रहे मुझसे एक चायदानी चूट गई थी चाचा अरे कम बखत मैं तंखा पूछ रहा हूं और तुँ चायदानी बता रही है मेरी सारी तंखा उसी में कट गई तुब अब बर्तन दोने के लिए जाती है तोडने के लिए इस छोगरी ने तो हमारा नाक में दम कर डाला है बाहर जाय तो नकसान करे और घर में रह तो खाना ठोसे हाई राम यह हमारे पले काहे को पड़ गई भाई इस लपड़े बाजे से तो अपना काम नहीं बनना मांगता हम पीछे और किसी टेमपराना सकता तेरे को आज रात भर बहाँ जाने में रखूँगी फिर अटका लाएगी चल मैं तो इस छोकरी से भर पाई हम इसके लिए बहुत कर चुके है आखिर हमने इसकी सारी उमर का थेका तो नहीं ले रखा है अब ये बच्ची नहीं है अपना भार उढ़ा सकती है हमने इसे पाल पोस्त दिया है अब जहां इसके सींग समाय चली जाए तुम इससे कह दो जी आ आ कह दूआ भाजी दे दीदी ना तुम आरे लिए खाना लाया हूं दो रोटी और थोड़ी सी चठ्री लाया हूं खाले दीदी खाले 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 यह लड़की भी क्या बिलाईती थर्मामेटर है, बस जरा नजर लगी और पारा चड़ा गवरी, देख तुझे मेरा ख्याल तो नहीं है, पर जरा अपना ख्याल तो कर, बावरी यह गोरे गोरे हाथ राक से खराब करने के लिए नहीं, महनी लगाने के लिए बने देख गवरी, जो तु ऐसे ही रही न, तो सारी उमर बरतन मलने में खड़ जाई और मेरे साथ रानी बन कर रहेगी, बस एक बार साधी कर ले तु, तेरी कसम फरंटियर मिल में ले जाओंगा तुझे, थिल्ली आगरा खुमा दूआ, एस करा दूआ एस तु जाता है या नहीं, ने तो अभी जाकी बीजी से कह देती हूँ, कि तु मजे परेशान करता है और चीज़े चुराता है और तु कहा जा रही है गोरी, मैं खुद ही चला जाता हूँ, लेकिन देख गोरी, एक दिन तेरे को मेरा ख्याल आएगा और तु पच्ताईगी, हाँ, कहे देता हूँ मैं, हाँ आज़ा, आज़ा मेरी रानी बिटिया, आज़ा अरे, तुरी माला कहां गरेंगी, बांके, अरे वो बांके कहां मर गरें तु? जी, मैं तो इधरी खड़ा हूँ क्या तुम दोनों ने कानों में रुई ठोस रखी है, सुनते नहीं मैं क्या चिला रही हूँ, शोभा की माला किसने ली है जी, अपने आप ही बता दो नहीं तो याद रुखो, मैं दोनों को फांसी दलवा दूँगी क्या शोभा को मज़ा रखा है, क्यों चिला रही हो चिलाओ नहीं तो और क्या करूँ, जखो ना शोभा के गले की माला गाइब हो गई है और वो घर से कहीं बाहर नहीं गई हाँ साब, बिलकुल बाहर नहीं गई है, यही हमारे साथ तो खेल रही थी, हम दोनों के साथ ले बीबी जी, जब मैं यहां आई न, तो बेबी इसी के पास खेल रही थी और तेरे पास नहीं खेल रही थी जूटे, ये जूट कहता है बीबी जी, ये पक्का चोर है, जुरूर इसी ने चुराई है, आप इसकी तलाशी लेके देखिए बीबी जी, देख लीजेगा, ये आप के सामने मुझे चोर बता रही है, ये मुझे जूटा ही जाम लगा रही है बीबी जी खमोश, तुम दोनों ने माला नहीं ली तो जमीन खाला ही क्या, मैं अब ये पुलिस को फोन करता हूँ, सब पदर चल जाएगा नौकर के पास कुछ भी नहीं है, सरकार, आपने मेरी तलाशी तो ले ली, लेकिन अब गौरी की तलाशी भी लेनी चाहिए बेशक, देख लीजे, आप ज़र इनके तलाशी ले देखे, मेरे पास तो, अरे, ये क्या? दिखा, यही है शोभा की माला, ये, ये यहां कैसे आई, आय हाय, बेशरम चोट, तु तो कहती थी का मैं शोभा की माला, ये, ये यहां कैसे आई? ये, वाना का पास नहीं गई? फिर ये माला कहाँ से आगई? नहीं, मैंने माला काहां से आगई? rede मैंने कभी चोटूरे नहीं की तो फिर ये तुम्हारे पल्लो में कैसे आई? मुझे नहीं मालू में जानती, इनस्पेर सहाब. मुझे पर विश्वास कीजI मैं कई कभी चुरी नहींगी कि मुल्जिमा ने माला चुराई थी, इसके अलावा वह भी नावालिक है, और इससे पहले उसने कोई रुज़ नहीं किया, लिहाज आदालत उसे, एक साल के नेक चालचलन की जमानत पर, जो उसके चचा शीव का शिनात दे रहे हैं, रिहा करती है. चाची, मैं वापस आगई हूँ, उन्हें ने मुझे छोड़ दिया, लाव मैं फैटका दूँ, दू हाथ, चोटी कहींगी, जिन हाथों से चोरी करती है, उसे मेरा नाज पटेगी, तेरे हाथ नहीं तोड़ा लूँगी, अब यहाँ किसलिया आई है, बेसरा, निकल जाए हा चाची, हम कंगाल भले हैं, भाके करते हैं, तेरा चाचा कमाता नहीं, और मुझे रोग लगा है, फिर भी हमने किसी की परायक चीची को हाथ नहीं लगाया, चाची, आज तक मैंने भरी बस्ती में किसी को उंगली नहीं उठाने दी, अब चोटी को घर में रखके दुनिया चाचा, मैं कहां जाओ, मैं कहां जा सकती हूँ, तुम दोनों के सिवा, मेरे दुल्या में कोई नहीं, तो मैं भी क्या कर सकता हूं, मुझी, मैंने तेरे को जेल जाने से बचा लिया, अब तो और क्या चावे है, चाचा, इस घर में तेरी चाची की मर्जी के बगर पत्ता मैं तेरे को एक मिनट यहां नहीं रख सकता, क्या, नहीं जाचा, मुझे न निकलो, मुझे न निकलो, हाँ, हाँ, हम तेरे को निकालेंगे कहे को, हम तो तेरे को घर में रखके तेरी पूजा करेंगे, चादी है यह नहीं, हम तेरे कारण पहले ही बहुत आपहत उटा चु तोड़ दूँगी, निकल यहां से जा सपनों के मूती भी, लुख गई जोची भी रह गए अंदेरे, उचड़े हुए सबेरे बात ये पूरी थी, और फिर भी अधूरी थी बात ये पूरी थी, और फिर भी अधूरी थी ये तिर भी अधूरी थी, होगा नजा मुट्या ये खबर खुद भी नजानी सुनो छोती थी गुरिया की लूम्री कहानी देतारू अजी सुनती हो, तुम कह रहे थी न, नौकराने की जरूरत है ये रहे क्या-क्या काम कर सकती है जी, घर का सभी काम कर सकती हूं, बरतन मांसकती हूं, कपड़े धो सकती हूं, बच्चे को खिला सकती हूं क्या तनखालोगी बस खाना, कपड़ा और रहने को जगा दे दिजिए तु रहती कहा है? मेरा कोई घरबार नहीं मेरा दुनिया में कोई नहीं पहले कहां काम करती थी? पहले? एक सेट की घर में. वहां से क्यों छोड़ दिया? जी. मुझ पर चोरी का इल्जाम लगाया गया था. असल में उनके एक नौकर की शरारत थी. और पुलीस ने मुझे पकड लिया. मैंने चोरी नहीं की थी. मैंने उनको बहुत समझाया. लेकिन उन्होंने मुझ पर विश्वास नहीं किया. और मुझे सजा दे दी. नहीं, नहीं, हमें नौकरानी की जुरूत नहीं है. तो अपनी रहा ले. कपड़े वाशिंग कंपनी में धुलते हैं. खाना होटल से आता है. और बीवी है ही नहीं. अच्छा ये बताओ, कि बर्तन बर्तन माजने के लावा और भी कुछ कर सकते हैं. ये लो. क्या नाम है तुमारा? गोरी. ये लो. मास्टर, ये छोकरी अभी चोरी में से पकड़े गई. और अभी पुलीस टेशन उसे छूटी. अच्छा, यहान आपर की. ये दुनिया गम कमेला है, मुसीबत की कहानी है. कोई रोए, कोई गाए, अजब ये जिन्दगानी है. हमें भी दे दो, हमें भी दे दो, सहारा के बेसहारे हैं. हमें भी दे दो, सहारा के बेसहारे हैं. फलक की गोद से जूटे हुए, सितारे हैं. हमें भी दे दो, सहारा के बेसहारे हैं. भरा हो पेट तो, संसार जग मगाता है. सताय भूक तो, कीमान डग मगाता है. सताय भूक तो, कीमान डग मगाता है. भलाई की जिए, दो दिन के ये नजारे हैं. हमें भी दे दो, सहारा के बेसहारे हैं. फलक की गोद से तूटे हुए, सितारे हैं. हमें भी दे दो, सहारा हैं. तेरे जहान से मालिक बता किधर जाएं. तेरे हुजूर में रहकर बिठोकरे खाएं. तेरे हुजूर में रहकर बिठोकरे खाएं. गरीब ही सही, आखिर तो हम तुम्हारे हैं. हमें भी दो, सहारा के बेसहारे हैं. तलब की दोद से, तोटे हुए सितारे हैं. हमें भी दे दो, सहारा. क्या लगा रखा इदर? क्यों बुड़े किसी के जेपागिट कटवागा या भीडी के ठीकर के? तलखाजा कियां से. अच्छा कियां से. अच्छा कियां से. सुनो, यहां यहां पड़ा था. भगवान तेरा भला करे माई. मेरा भगवान मर चुका है. यह मुझे दे दो. ले ले माई. पापय लग सब मौजोद हो. तुम्हारे लिए कबसे खड़े-खड़े सूख रहे हैं? प्यारे, मेरी महबत में बड़े-बड़े सूख के मजन हो गए. आजाओ, चलो. बाके. खौरी, तू, तू कब लोटी? अभी सब कुछ बता देती हैं. अपने दोस्तों से कहते हैं चले जाए. हाँ, अगर तू कहते हैं तो मैं इन सब को तड़ी पारी, यानि कि सहर से चलता कर दूँ. भाई लोग, पापय. आजा, आजा, आजा. मैं आज सबेरे से सोच रहा था कि मेरी दाहिनी आप क्यों फटक रही, लेकिन अब मालू हुआ कि तुझे आना था. सचमान गौरी, मैं तो तुरे लिए दुआ करता रहा हूँ. शुकर है उस परमात्मा का कि तुझे जेल नहीं हुई. मैं जेल जाने से तो बच गई, लेकिन मेरे माथे पर जो कलंक लगा था, वो अब तक चमक रहा है. लोग मुझे अभी चोर समझते हैं, चोर कहते हैं. लोग गधे हैं गौरी, उन्हें क्या मालूम रहता है? और सुन, चाचा चाची ने मुझे घर से निकाल दिया है, अब मेरा कोई घर नहीं. ये तो क्या बोलती है गौरी? और सुन, मैं काम के लिए दर बदर भटकती रही हूं, लेकिन मुझ पे हर दर्वाजा बन कर दिया गया. गौरी! और जानता है, मैं दो दिन से भूकी हूं, दो दिन से रोटी का टुकड़ा तक नसीब नहीं हूं, खुश है न? गौरी, तुने दो दिन से खाना नहीं खाया, और तू समस्तिक मैं खुश हूं. ठीक है, लेकिन जानता है, इसका जम्मेदार कौन है? तू! गौरी! गौरी, तुने मुझे गलत समझाए, गौरी, तुने मुझे गलत समझाए, गौरी, तुझे मालूम नहीं कि मेरे कु तेरा किता ख्याल है, गौरी, तुझे मेरे बात सुन कर, तुरा मेरे बात सुन, देख तू यहां आराम से बेचा, मैं अभी तेरे लिए खाना लेकर आता हूँ खाना? मैं तेरे हाथ से जहर भी नहीं खाऊंगा अच्छे बात है, मत खाना, मत खाना लेकिन देख गोरी, तू जरा सांथी से काम ले गोरी, तुरे चाचा चाचे ने तुझे घर से निकाल दिया ना, कोई बात नहीं तू इस तूटे फूटे घर को अपना घर समझ और जब तक जी चाल तू यहां रह सकती है यहां? इस घर में? तूने मेरी जिंदगी तबा की है और मैं तेरे घर में रहूँ, पतमाश तू खामुखा गुश्टा कर रही है गोरी, तू खामुखा गुश्टा कर रही है तू गोरी, तू मेरी बात सुल, मैंने एक बार गलती जरूर की लेकिन अब मैं वैसा नहीं हूँ तू? कमीने? जलील? गोरी, अगर तू मुझे इतना ही जलील और कमीना समझती है तो तू ले मार ले, मार ले मुझे मैं जानता हूँ, गोरी, मैं जानता हूँ कि मेरे कारण, मेरे कारण तुझे बहुत तकलीफ हुई तेरी नोकल चली गए, तेरा घर चला गए लेकिन कारी, आज साम तक तुझे नोकल नहीं दिला दू तो मेरा नाम पहां के नहीं मेरे बात पर यकीम कर बुरे आदमी के सीने में भी दिल होता है आगर, बेट चाए इस वक्त घर में खाने के लिए कुछ नहीं लेकिन मैं अभी लिए आता हूँ जब तक तुझे आराम से भेट, मैं अभी खाना लेकर आता हूँ देखो अवल्दार साब, वो रहे देख लीजे आप मैं जूट नहीं बोलना हूँ अभी तक हाथ में लगड़ी लिये वखड़ी हुई हवल्दार साब एक वक्त मैं इसको चोरी के लजाम में पकड़वा दिया था इसलिए मुझे मारने के लिए आई थी अब कोई मरद होता तो मैं उससे बात करता अब ये लड़की के जात मैं इससे क्या बात करूँ हवल्दार साब अगर आपको विश्वास नहीं हो तो ये महले वालों से पूछ लो क्यों मैं जूट बोल रहा हूँ जूटे कमीने मैं तुछ मार दालूगी हच्चा मैं इस बदमाश को मार दालूगी महलता सब देखो तुमारे काम में मार रही है का कहना मैं कहती हूँ ये पपका बदमाश है बिलकुल जूट कहता है लेकिन आप हमेशा इसी की सुनते हैं मेरी कभी नहीं सुनते ये जो कहें सब सच है और मैं कहूँ सब जूट है मैंने कोई गल्ती नहीं की कोई बुराई नहीं की इंस्पेक्टर साहब लेकिन तुमने शिभाई के सामने इसे भी पीटा मेरा बस चलता तो मैं इसे जान से मार डालती इस बदमाशनी मेरे जिंदेगी तभा की है मैं इसे मार डालूँंगी जान से मार डालूँगी उसके बाद चाहे आप मुझे फालशी दे दे मुझे कोई परवा नहीं देख लो, सरकार, देख लो, मैं क्या जूट कहा रहा था यह आपके सामने ही सब कुछ मानने ले रही है सलाम इस पेटर साहिब अब की इस कमवकत में क्या कडाला हुजूर पिछले टेम तो माला चुराई थी देख लो, सरकार, देख लो, इसका अपना चाचा आईसा बोलता तुम्जब रहा हुजूर नाशीनाद, जी मैवाद तुमने इसके नेक चाल चलन की जमाना दे रखी जी हुजूर तुम क्यों नहीं इस पर ध्यान रखते हैं जानते हो, ये इसको मानने के लिए इसका घर गई थी अच्छा हुजूर ये हमें इस चौपट का डालती है, जी क्या? हाई राम बेहतर यही है, कि तुम इसे घर ले जाओ और इस पर ध्यान रखो आइंदा इससे गलती नहोने पाए समझे? हाँ, इंस्पेक्टर साहिब, क्या? खबरदार, अगर इस चुपटी को घर में लाए, तो तंग है तो दोड़ती ने, ने, इंस्पेक्टर साहिब, एक बेर तो मैंने इस कमबगर को जेल की हवा खाने से बाचा लिया था पर आपके पुछ नहीं कर रखता क्या? जैसे हो, यह तुम्हारा बाकेलाल भीग दे उता है, इंस्पेक्टर साहब, आज चाची मुझे घर से निकाल सकती है, चाचा मुझे से मूँ मूँ उड़ सकता है, बाकेलाल मुझे चौर बना सकता है, सारी दुनिया मुझे छुकरा सकती है, लेकिन कभी मेरा भी वक्त मैं किसी परफी पर जा रहूंगी, किसी पेड के नीचे सो रहूंगी, भूकी मर जाओंगी, मुझे इसकी कुछ परवा नहीं, लेकिन जब तक मैं इस बागे को सबग न सिखा दू, मुझे चैन नहीं आएगा. हुजूर, हुजूर, देखिये ना, हुजूर, देखी था, इस वक्त तुम आपे में नहीं हो, गौरी, मुझे अफसोस है, मैं तुम्हें इस हालत में बाहर जाने की जाज़त नहीं दे सकता, तुम्हारे लेको इंद जाम करना पड़ेगा, देखो काशिनात, मैं आनाथ आश आश्रम, मैं आश्रम में नहीं जाओगी, मैं कहीं नहीं जाओगी नहीं गौरी, जब तक इस मौमले का फैसला नहीं हो जाए, तुम और कहीं नहीं जा सकते, तुम्हारे रहने के लिए कोई जगे नहीं, तुम्हारा आश्रम में जाना ही अच्छा है लटाव पर कनी लाव competitor! ही डिटे जिज долларов आप में उरना! बजना में उरना! लोगी, चॉर्दा मोजे लोगी, चॉर्दा मोजे लोगी, चॉर्दा मोजे चॉर्दा एज आओ, इता आओ? इसका ताओ हुम यह तो बहुत बड़ा केस मालूम होता है इतनी छोटी सी जान और इतनी लंबी कहानी आओ, इतर आओ क्या नाव है तुम्हारा? यह मुरलीधर हैं, यह हम सब के दोस्त है और यह हमारे आश्रम की सुपरिंटेंडेंट है इन्हें सब दीदी कहते है नाराज हो तुम्हें यह जगे पसंद नहीं है? नहीं मुझे भी पसंद नहीं है मैं भी चाहता हूं यहां से भाग जाओ हरे भरे खेतों में चला जाओ समुंदर के ठंडे तक पर जा बेठू पहाड़ों की धुनली चोटियों पर जा पहुचू लेकर नहीं जा सकता है हमारी इस छोटी सी दुनिया में चारों तरफ निराशा है दुख है तूटे हुए सपने इनसे भाग कर हम कहां जा सकते हैं? यह बड़ी बड़ी बातें किसी और को सुना न मैं तुम्हारी बक्वास सुनने के लिए नहीं आई यह बक्वास नहीं जिंदगी की छोटी सी सच्चाई है मैं बहुत जिंदगी देख चुकी हूँ और सच्चाई को भी अच्छी तरह जान देए हूँ बता मुझे क्या सजा देते हो सजा? और नहीं तो क्या, ये लोग मुझे हवा खाने के लिए यहाल आए हैं कौन जाने? मैं जानती हूँ मैंने तुम जे सदेवता बहुत देखे हैं मैंने बहुत धोकी खाये हैं लेकि अब मुझे कोई दोका नहीं दे सकता तुम भी नहीं अच्छा अगर तुम्हे सदा के इतना ही शौख है तो तुम्हे सदा जरूर मिलेगी और पहली सदा ये है कि अपनी दीदी के साथ जाओ नहाध हो लो कुछ खाओ पियो और थोड़ी देर आराम करो तुम मेरे आराम की फिकर न करो मुझे आज तक आराम ही मिला है और मैंने पेट भर भर की खाने खाये हैं बहुत खाये हैं अच्छा अच्छा पहले जाके नहाध हो लो फिर देखा जाएगा चलो आप हेटो, मैं खुद जा सकती हूँ सब अकवास है इरा, पाने, लुटिया, तेल, सावन तुम नहाई लो मुझे नहाना आता है तुम यहां किसलिए खड़ी हो तुम यहां सकती हो मोर का ख्याल करतो यह कपड़ा होता आप दो मैं तुम्हारी समझे नहीं नहीं नहींगी चली जो यह से नहीं जाप, हमको तौरे संगराय का हुकम में लला है हम तो के अकेली नहीं छोड़ साके अच्छा जा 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 खातो आप आए बाहिए, आपको गरापाई से कुना यह को हम लायकों कात्रा लें और यह सब कहा काख दे लें यह क्या किया तुमने, तुम सब के साथ बुरा बरताव कर रही हो मुझे तुम्हें बाबुजी के पास ले जाना पड़ेगा, ले चलो मैं तुम्हारी बाबुजी से नहीं डरती, इससाथ लेकर आओ क्या बात है बाबुजी बाबुजी इस नई लड़की ने तो नाथ में दम कर दिया पहले भागने कोशिश की अब वार्डन पर गरम पानी डाल दिया मालूम लिए उसे क्या हो गया है बहुत बुरा बरता हो करती इंसान कभी बुरा नहीं होता हालात उसे बुरा बना देते हैं लोग उसे बुरा बना देते हैं हम उसे बुरा बना देते हैं लिकर यहां तो उसे किसी ने कुछ नहीं का किसी ने कोई तकलिक नहीं थी फिर वो क्यों ऐसा कर रही है बिल्कुल पागल की तरह पागल मैं आप से एक सवाल पूछता हूँ आपके भी माबाब थे उन्होंने आपको बड़े प्यार से पाला कुसा होगा लेकिन फ़र्स कीजिए आपकी माता ने कभी आपके गोद में न उठाया आपके पिता ने कभी प्यार से आपके सर पर हात न रखा आपको ये भी मालूम नहों कि आपके मांबाप कौन थे तो आपके दिल की क्या हालत हो फर्स कीजिए आप औरों के लिए खून पसीना एक करें दिन रात उनकी खिदमत करें इसके जवाब में आप से सीज़े मूँ कोई बात तक न करें आपको भर पेट खाने तक को न मिले फिर आप क्या करेंगी ये है उसका रिकॉर्ड इसमें लिखा है कि उसने एक माला चुराई थी वो कहती है मैंने नहीं चुराई जाने सचाई क्या है लेकिन अगर उसके यही लच्छन रहे उसे देखकर और भी लड़कियां बिगड़ सकती है तो फिर हम यहां किसलिए हैं हर इंसान की जिन्दगी में एक ऐसा वक्त आता है जहां से उसकी जिन्दगी शुरू होती है या फिर खत्म हो जाती है आज इस लड़की की जिन्दगी में ऐसा ही वक्त आया है वो जिन्दगी और मौत की सीमा तका पहुचिए अगर हम उसकी थोड़ी सी मदद कर दें तो शायद उसकी जिन्दगी बच जाए और अगर नहीं तो हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी हम यह नहीं चाहते हैं हम चाहते हैं कि वो फिर से अपने पाउं पर खड़ी हो जाए अब बुलाईए उसे तुम्हारी फिर शिकायत आई तुमने इस पर गरम पानी डाला इसे पीटने की कोशिश की के इस अच है हाँ क्यों यह मुझे अपने सामने नहने को कहती थी महां से हटी नहीं थी तो यह उसका फर्ज था मुझे तुमसे ऐसी उमीद नहीं थी मैं तुमे अच्छी लड़की समझता था अब तो पता चला के मैं बुरी हूँ अब निकाल दो मुझे यहां से जाने दो तुम यहां से कहीं नहीं जा सकती है और जो कुछ तुमने किया है उसके लिए आप तुमें इलाइदा कमरे में रखा जाएगा तुम अकेली रहोगी तुमसे बात नहीं करेगा तुम किसी से मिलने ही सकोगी समझी ले जाइए से मैं अब भी कहती हूँ मुझे जाने दो मुझे यहां से जाने दो देखो पच्टा होगे आरे यहां से आलाइदा पच्टा होगे मुझे जाइदा प्यार का सागर है तेरी एक भूद के प्यासे हम लोटा जो दिया तुने लोटा जो दिया तुने चले जाएंगे जहां से हम तु प्यार का सागर है तु प्यार का सागर है तेरी एक भूद के प्यासे हम तु प्यासे हम तु प्यार का सागर है खायल मन का पागल पंची उलने को बेखरार पंक है कॉमल आक है धुदली जाना है सागरबार अब तु ही से समझा राह भूले थे कहां से हम तु प्यार का सागर है तेरी एक भूद के प्यासे हम तु प्यार का सागर है इधर जूमके गाय जिन्दगी उधर है मौत खड़ी कोई क्या जाने कहां है सीमा उलजन आन पड़ी कानों में जरा कह दे की आएं कौन दिशा से हम की आएं कौन दिशा से हम तु प्यार का सागर है तेरी एक भूद के प्यासे हम तु प्यार का सागर है तु प्यार का सागर है तु प्यार क्वादी क्या बात है खबरा नहीं, मुझसे कोई खत्रा नहीं दोस्त, नजरें बद्दूर, बहुत अखड मालूम होती हो, लेकिन ऐसे लोग मुझे बहुत पसंद है कहो, पहली बार पकड़ी गई हो मुझे किसी नहीं पकड़ा, मैंने कुछ नहीं किया हाँ हाँ, जब मैं पहली बार पकड़ी गई थी, तो मैंने भी यही कहा था, क्या समझी मैं कहती हूँ मैं चोर नहीं हूँ, मैंने कुछ नहीं चुराया अच्छा वबा अच्छा गुसा नकरो, अनाडी के साथ शुरू-शुरू में ऐसे ही होता लेकिन फिकर न करो, मैं तुम्हे सब बुर सिखा दूँगी, और ऐसे तयार करूँगी, ऐसे तयार करूँगी, कि बड़े-बड़े उस्तादों के कान काटोगी क्यों, क्या खयाल है क्या बात है पक्के हाथ हैं लेकिन देखो, किसी पर वार करना हो, तो तमाचे से नहीं शुरू करना चाहिए पहले जूँग और फिस्ता खत्म चोडेल कहीं की अरे-अरे, यह क्या अदर की है प्रॉडे और व्या नियू आप मैंने जरी चुरू कि वरी वई भायं मार नियू हुआ हुई खाय कर अलब ना रहे अच्छा वाबा अच्छा मैने हर मान ली ला हाद मिला ये क्या हो रहा है? खुदली, ये क्या हो रहा है? कुछ ने दिदी? कुछ ने, जरा टकर टकर? पहले हमारे ख्याल टकरा गए फिर हम टकरा गए अब जरा समझता हो रहा है जा बाहर जा ये सब क्या है? खाना क्यों फेक दिया? मुझे तुम्हारे खाना नहीं चाहिए जाहो तो उठाके ले जाओ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ वही नहीं लड़की गवरी कल से कुछ खा नहीं रही हम तो और तरह कोशिश कर चुके है क्या भीबार है? बिल्कुल नहीं वह तो भली चंगी है लेकिन कल से खाना चुआ तक नहीं मैं भी देखती हूँ क्या बात है गौरी सुना है तुम्हें दो दिन से खाना नहीं खाया क्यो नहीं खाया? देखो तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए अब तुम बच्ची तो हो नहीं, चलो उठो देखो अगर खाना नहीं खाऊगी तो मैं आराज हो जाऊँगी चलो उठो नहीं खाऊगी, तो मुझे सक्ती से काम लेना पड़ेगा बाबुजी से कहकर तो मैं हस्पिताल भिजवा दूँगी जहां जबरदर्था खाना खिलाए ज़्स movement देखा जाएगा क्या बात है चान जाए तो जाए मगर जिदने जाए वो बहुत जिद्दाशी है हमें जबरदर्था खाना खिलाना ही पड़ेगा इसके सिवाय कोई चारा नहीं नहीं, डॉक्तर हर मुश्किल का कोई न कोई हल निकली आता है ला मुझे दो खाना देखो बेटे, तुम्हारी दीदी ने कल से कुछ नहीं खाया ये खाना ले जाओ अंदर और उसे जाके खिला दो हैं, शाब बाश तुम्हारी ये खाना लाई हो दीदी, लो, खालो खालो दीदी दीदी, मैं तुम्हारी ये खाना लाया हूं खालो दीदी खालो दीदी चली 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 खालो दोटो, खालो करहिं, चली thứ zł। खालो ने को पन्हें खालो प्रोमा, रोमा, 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 रोमा हुआ हुआ हुआ! बात बात में रूठूना अपने आपको लूठूना ये रंग दल दे दुनिया है तपदीर से अपनी रूठूना बात बात में रूठूना लाज के लाली आपनी है भीगी पलते अब रूतनी है बात बात में रूठूना अपनी रूठूना लाज के लाली आपनी है भीगी पलते अब रूतनी है आँखों में सुर्खी दिल में मुहापत फोटों पे छुपी हसी है बात बात में रूठूना अपनी आपको रूठूना ये रंग दलते दुनिया है तक दिल से अपनी रूठूना बात बात में रूठूना धलती है राते लेकर रखेरा लाएं बहारे नया सवेरा जीवन सपर में दुख हो या सुख है करना है फिर भी बसेरा बात बात में रूठूना अपनी आपको रूठूना ये रंग दलते दुनिया है तक दिल से अपनी रूठूना बात बात में रूठूना पूर खुशी के हर कोई देले कोई न देखे आसुख मेले पूर खुशी के हर कोई देले कोई न देखे आसुख मेले तुम जो हसे तो हस देगी दुनिया रोना पड़ेगा केले बात बात में रूठूना अपने आपको रूठूना ये रंग दलते दुनिया है तक दिल से अपनी रूठूना बात बात में रूठूना ये रूठूना वज़े बचा दी-दी मुझे बचा दी-दी मुझे बचा दी-दी क्या हो वा? किस न मॉरा है तुम? मेरे पतीनी मुझे बचा दी-दी-वह माह डालेगा लेकिन हो है का? उसने शिराब पी रखिया वो नौगरी पर नहीं जाता मैंने अपना गुहने लता सब बेच दाला, सब कुछ उसके मुह में छोग दिया, वो खाने को मांगता था, घर में एक दाना भी नहीं, मुझे उसने पीटा, वो हमेशा पीटता है, मैं वापस नहीं जाओंगी, मुझे बताल होते हैं घबरामी, घबरामी, यहां तुम्हें कोई दर्म है, क्या नाम है तुमारा, विराथा, डॉक्टर की जल्दी सुगाँ कवरी, कवरी, कल्ट सुपरेंटेनेंट तुम्हारी बहुत तारीख कर रही थी, और अब मैं समझता हूँ, कि तुम दूसरी लड़कियों के साथ हौल में रह सकते हो, जी शुक्रिया, खुशो, जी, बहुत अच्छे, जी, एक बात है, क्या है, अब तो मैं आश्रम के नियुमों पर चलती हूँ, धंग से रहती हूँ, अब तो मैं बाहर जा सकती हूँ, क्यों नहीं, बड़े शौक से, लेकिन अकेले नहीं, जी मुझे अकेले कोई डर नहीं, मैं वादा करती हूँ, मै लेकिन तुम जाना किसलिए चाहती हो, ये मेरा अपना मामला है, मैं कुछ नहीं बता सकती, लेकिन कुछ हमें भी मालूम होना चाहिए, कि तुम कहा जाना चाहती हो, क्यों जाना चाहती हो, मुझे किसी से हिसाब चुकाना है, गवरी, ये आश्रम तुमारे घर की तरह है, और घर के कुछ बंधन होते हैं, जिस तरह तुम घर के बंधनों को नहीं तोड़ सकती, उसी तरह से तुम्हें आश्रम के बंधन भी नहीं तोड़ने चाहिए। मुझे अफसोस है, मैं तुम्हें अकेले बाहर जाने की इजाज़त नहीं दे सकता। हाँ, दीदी से कह दूँगा, क्या वो तुम्हें हॉल में रखे है। कोई चाहे तो काम बन सकता है। क्या मतलब? तुम बाहर जाना चाहती हो, वो जाने नहीं देते और मैं यहां कड़ी हूँ। क्यों? क्यों तुमें टुमचर जैंस grande अभिσए क्यों अमना झाल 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 जल्दी वापस आजाना हाँ डी दी कां गई डी दी कां गई क्या हो थी दी दी कां गई nggak आमा थी दी दी कां गई जीदे अरे वो जाएगी दहाँ यही कहीं बात नहीं दूजाअ तूजाँ जलदी सोजा आएगी वा आएगी चुछ कौन है अरे तू हाँ मैं गोरी मुझे पहचानता है न यह क्या बोलती है यह कैसे हो सकता है कि मैं तुझे भूल जाओ चलो अच्छा है मैं भी तुझे नहीं भूली हूँ यह दुनिया बहुत छोटी है बांके और हम हमेशा मिलते हैं मज़े की बात है न अजीब बात है लेकिन गोरी तू यह आई कैसे तुझे कुछ हिसाब चुकाना है हिसाब मुझ से कैसा हिसाब यह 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 क्या कर रही यह गोरी तू आज मेरे लिए खाना लाने नहीं जाएगा मैं जाता हूँ, अभी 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 जाता हूँ, मेरे माथे पर जो कलंग लग चुका है तूसे पूर सकता है जो भाग कर गई और भाग कर आजाएगी? वो नहीं आएगी। वो आएगी। मैं जानता हूँ वो आएगी। मैं जानता हूँ। गोरी, कहां जा रही है। इस दर्वासी के अंदर बंदन है। और इसके बाहर आजादी। तो इस वक्त आजाद है। तो जहां जाहे जा सकती है। यह मौका भिरात नहीं आएगा। अब भी वक्त है। चली जा। जली जा। कहां जा रहा है। तु ए जाने वाले कहां जा रहा है। यह जीवन सफर एक अंधा सफर है। बहक ना है मुम्किन भटकने का डर है। सभलता नहीं दिल किसी के सवाले कहां जा रहा है। तु ए जाने वाले कहां जा रहा है। जो ठोकर ना खाए नहीं जीत उसकी जो गिर के संभल जाए है जीत उसकी। निशा मनजिलों के ये पैरों के छाले कहां जा रहा है। तु ए जाने वाले कहां जा रहा है। कभी ये भी सोचा के मनजिल कहां है। बड़े से जहां में तेरा घर कहां है। तेरा घर कहां है। जो बादे थे बंदन वो क्यों तोड़ गाले कहां जा रहा है। तु ए जाने वाले कहां जा रहा है। कहां जा रहा है। कहां जा रहा है कहां जा रहा है आप पोलीस को फोन कर दीजे तुम कहां गई थी मैं वापस आ गई हूं लेकिन तुमसे कहा गया था तुम नहीं जा सकती है और मैंने वादा किया था कि मैं वापस आ जाओंगी मगर जब तुम्हें मना किया था तब तुम गई क्यों जानती हो क्या वक्त हुआ है लेकिन मैं वापस आ गई हूँ इस से तुम्हारा कसूर कम नहीं होता बताओ कहा गई थी अपने एक महरबान दोस्त से मिलने कौम दोस्त? कैसा दोस्त? उसका नाम है बांकेलाल मेरे साथ काम किया करता था वो नाम का तो रसुया है लेकिन उसका असली काम चोरी है और स्टेशन की पास वाली खाए में रहता है बस या और कुछ हाँ तुम किसलिए उसे मिलने गई थी? मुझे एक पुराना हिसाब चुका ना था यही तुम्हें जानना चाहता हूँ का वो कैसा हिसाब है यह मैं नहीं बताऊंगी अच्छा? एक बात और तुम आश्रम से अकेली बाहर नहीं जा सकती थी बताओ तुम्हारी किसने मदद गी किसी ने नहीं मैं खुद गई थी अकेली तुम जूट कह रही हूँ देखो अगर तुमने सच सच बता दिया तो जो कुछ तुमने किया है मैं उसे भूल जाओंगा और अगर नहीं तो तुम्हें सजा दी जाएगी वही लहदा कमरा और मिलना जुलना बंद आप जो चाहे सजा दे सकते हैं मुझे इसकी कोई परवा नहीं अच्छी बात है तुम जा सकती है बाबुजी मैंने इसकी मदद के थी ये जूट है मैं सच कह रहे हूं बाबुजी मैंने इसके भागने का सारा इंतिजाम किया था तुमने कुछ नहीं किया तुम सिर्फ मुझे बचाने के लिए ऐसा कह रही हो अगर सजा मिलेगी तुम मुझे कह दो इनसे के इसमें तुम्हारे कोई हाथ नहीं था कह दो नहीं गौरी बाबुजी के सामने सच्चाई कुछ ये पानतीत में लेकिन ये सच्चाई नहीं है ले जाओ से आप इसे सजा नहीं दे सकते मुझे दीजे अगर आपने मेरी वज़े से इसको सजा दी तो आप पच्चताएंगे आप हमेशा मनमानी नहीं कर सकते मैं आप कुझे नहीं करते दूरी आप कुझे नहीं कर सकते पतली मैं तुम्हारे सच कहने पर बहुत खुश हूँ लेकिन तुम्हें ऐसा हर्गिज नहीं करना चाहिए था जी मैं समझती हूँ माफी चाहती हूँ अच्छा जाओ तुम गवरी की पिछली जंदगी बड़ी विचित रही है और उसका उसके दिल पर बड़ा असर पड़ा है हमें उसका बहुत ध्यान अठना पड़ेगा आज रात आप उसे हिलाता कमरे में रखिए सुबह देखा जाएगा गवरी चली गई पुतली चली गई दीदी चली गई मगर तुम अभी यहीं बैठे हो चिंता छोड़ो और चलकर आराम करो भाया चलो बाबुजी ने कहा है आज के रात तुम यही रहा यह सिर्फ रात बर के लिए है हाँ हाँ मैं सब समझती हूँ सब जानती हूँ मैं फिर सबूरी बन गई हूँ मैंने फिर उसूर किया है इसलिए मुझे सज़ा मिलनी चाहिए दूसरी लड़कियों से अलग रहना चाहिए ताकि मेरे कारण लो बिगड़ना जाए यही बात है ना? नहीं गोरी तुम ऐसा न सोचो बस रात के रात यहां रहो सुआ साथ ठीक हो जाएगा समझे तुम तो अच्छी लड़की हो ना? हाँ हाँ मैं बहुत अच्छी हूँ और इससे भी जादा अच्छी हो के दिखाऊंगी इतनी अच्छी के वो मुझे जादा देन यहाने ही रख सकेंगे समझी? अब यहां क्या खड़ी हो? चलिगे हो यहां से अच्छा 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 ओओ तो ज़ी तो ज़ी गोरी के क्या कर रहाँ गोरी? आप इससे जन्जरा जाओ गोरी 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 आजो जापन बेराने चाइते हे आजो आजाओ अंदर, आप अंदर आजाओ बाबुजी बाबुजी क्या है पुतली बाबुजी गवरी ने तूफान मचा रखा है क्या किया है उसने जैसे आपने कहा था उससे अलग कमरे में रखा गया लेकिन सुबह से उसने तोड़ फूड शुरू कर रखी है पलंग तोड़ डाला बिस्तर फाट डाला सारे शीशे तोड़ डाले हैं और किसे को अंदर नहीं जाने दे थी मुरली मुझे अंधेरे में रोशनी नजर आ रही है जिसके दिल में चोर होता है वही चुप-चाप सब कोई सह लेता है और जो बेखसूर होता है वह सजा के खिलाफ आवाज उठाता है कल गौरी बांके लाल के घर गई थी और बांके लाल उसी घर में काम करता है जहां वह बेचारी चोरी के लिए पकड़ी गई थी वह सब तो ठीक है भाईया लेकिन बांके लाल का रोशनी से रोशनी का गौरी से गौरी का शीचों से क्या वास्ता है है जरूर है तुम जाकर पता लगाओ कि गौरी वहां क्यों गई थी और अगर ज़रूरत पड़े तो पुलीस की मदद भी ले लेना जाओ जल्दी जाओ अच्छा तुम कहते हो तो जाता हूँ पुतली जरह वो मेरा कोट तो ले आना अशोक बाबू आप नहीं जा सकते आपको वहां नहीं जाना चाहिए मैं जानता हूँ डॉक्टर मेरी देखभाल तुम्हारा फर्ज है लेकिन उनकी देखभाल मेरा फर्ज है तुम मेरे डॉक्टर हो मैं उनका डॉक्टर हूँ मैं उनका डॉक्टर हूँ मोसे बेई माने करी मुझे से ही रूप मोसे बेई माने करी मुझे बेई माने करी मुझे मुझे आपस्वास है बाबुजी, कि आपको इस वक तक्रीद देनी पड़ी है? कोई बात नहीं, दर्वाद अपते हैं नहीं बाबुजी, वो तो घुस्से से पागल हो रही है जो भी अंदर जाता है, उसे खाने को दारती है उस पर चीजें फेकती है, मालूम नहीं उस पर कैसा दारा पड़ रहा है तो लाजनी चंताना किजी आप दर्वाद अपते हैं नहीं बाबुजी, आप अंदर न चाहिए आप अंदर आप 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 मना मुधना बड़े जूठे मना मुधना बड़े जूठे हार के हार नहीं माने हार के हार नहीं माने मना मुधना मुधना बने थे खिलाड़े पिया निगले अराणे मोसे बेमानी करे मुझसे हिरूठे मन मोहना जूठे बना मुधना मुधना जूठे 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 बनी गर पासी तान सुना के मेरा तन मन लूटे तान सुना के मेरा तन मन लूटे मन मोहना बन जूठे मन मुधना मन मुधना बड़े जूठे मन मुधना बड़े जूठे मन मुधना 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 बड़े जूठे मन मुधना मुहना, मुहना, बड़े जूटे मन, मुहना मुहना, मुहना, मुहना खूब, बहुत खूब मेरा खाल था तुम अच्छा गाती हो, लेकिन मैं यह नहीं जानता था कि तुम इतना अच्छा गाती हो आज यह तुमारा गाना सुनकर बहुत खुश भाहू हूँ, बहुत खुश गवरी, शायद तुम नहीं जानती तुम क्या हो हीरे को अपने कीमत मालूम नहीं होती आओ, चलो देखो, यह कमरा कितना अच्छा है, है ना, बैठो और इस खेर्टी की शीशे लिए काफी मजबूत है अब इने मत तोड़ना जी, मुझे इस पार माफ कर दीजे, मैं फिर कभी ऐसा नहीं करूंगी मैं अच्छी बन जाओंगी, मैं बादा करती हूँ शाबश गवरी, मैं तुमसे ही चाहता था, तुम्हारा बादा क्योंकि मैं जानता हूँ, तुम चाहे आश्रम के सारे नियम तोड़ डालो सुरी, एक बात है, आज मैं उस बांके लाल के बारे में सोच रहा था जहां तक मेरा खायल है, वह माला तुमने नहीं चुराई थी क्यों, मैं ठीक कह रहा हूँ ना किती तर्ह मेरा मां मुद्दे देदे मैं तुझे पषाल नहीं दूँगा, अगर हार में किषपत ही तो खेलता क्यों ए खेलता क्यों है। तु ने मुझे भोके सा लूटा है मैं खेलता हूँ, तेरा जो जी चाहे करने ना आप他े खराद ज olanक wraz रडंगा बुक्या वयुआ नहीं हमालेगा औरे छोड़न को मिद्खरा है यह पारे जीब अजीब मादम है अरे तुम जगड़े को तमाशा कहते हैं तुम घगड़ा क्यों किमार नहीं दो कर रही हो औरे मैं कहा कर रहा हूँ, ये कर रहा है, बात यह है, ये मुझसे पत्ता खेला है, मैंने इसका माल जीत लिया है, अब ये मुझे लूटना चाहता है, क्यों बे, बड़े दादा बनकर यहां घुमते हो, चल फट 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 ऑर जाकर अपना काम करो, अरे जा बोता है लो जा आ परवान जी, बड़े तेज खिलाणी महलू होते हो, पोते हैं दो दो हाथ, अरे क्यो नहीं प्यारे, नगर देखो बात यह है, मैं बड़ा हाथ खेलता हूँ, अरे हाँ, तुम जितना चाहो बड़ा हाथ खेलो, यह मुड़ावा सर देखते हो, हाँ, देखता हूँ, अपना बाप कल ही मरा है, और वो अउलाद के साथ अपना रुपया भी छोड़ गया है, अच्छा चलिए परवान जी, पहले आप, पहले आप, पहले आप, अच्छा तो पहले मैं, जी, चलिए, अहा, वा, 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 क्या रईसी अड़ा है, यहां तो बड़े-बड़े रईस लुट जाते होंगे, जानते हो भाशा यह अड़ा किसका है, किसका, मिस्टर बाकेलाद, बाकेलाद, अरे लखनव में बड़े-बड़े बाके होते थे प्यारे, वो नकरा, वो नास, वो अंदाज, कि आदमी देखे तो शरम से पानी-पानी हो तो यह हैं बाकेलाद जी, मगर यह इनका नक्षा किसने बिगार रखा है, बलवान जी, यह नक्षा बिगड़ा नहीं, बनाया गया है, बनाया गया है, वो कैसे, महबद, महबद, याने के मजनू घायल, यह तो बताओ, कि वो आगमार का लैला का उन है, गवरी, गवरी, व अपने आवाज का वजन हलका करो, कर लिया, मगर यह तो बताओ, कि उसने यह तुम्हारी मुरमत क्यों की, मेरे को जरा ठीक हो जाने दो, फिर मैं उसको देख लूँगा, अपने आपको बहुत कुछ समझती है, बहुत उंची उड़ती है, एक दाओ मेने ऐसा लगाया था, इसका परफडफड़ाना बंद कर दिया था, क्या किया था तुमने, प्यारे, एक माला उड़ा करके, उसके पल्लू में बांदी, फोके से आ गई, और मुझ पर बरस पड़ी, अब मैंने भी कहा, कि आवरत की जात है, जाने दो, उस्ताद तुमने बहुत अच्छा किया, जो परादा, कहाने है पारे, और पहले हो जाता, दो जात, नजाने फिर कब आवगी? आजाओ, अजाअ नह소निए, फिर कब आओगे? हुट ही जोलता हुट तुम जाओ अरे भाजळो गे, आए पुलीस पुलीस आये में पुलीस पिज्दि बागको अधुश्र कमेंडर यहीं ठेहरो, किन सब कि तलाजी ले लो ओ बाके हम ये सब क्यों हुआ ये सब क्या ह्गव गुवा इसप्टर साफ हम लोगों उनसे कुछ नहें किया इस ये करते हम लोगों ऊक्या यह माल मिला है इंस्पेक्टर साथ यह गेने किसके हैं? यह तो मेरी बीबी के हैं हुजूर बीबी कहा है? शादी के पहले ही मर गई हुजूर हजूर यह सब कुछ बाकेलाल नहीं चुराया है इसका फैसल आदालत में होगा देखो कोई भागने कोशिश मत करना बाबू बाकेलाल जी सौ दिन चौर का तो एक दिन साथ का अब आप आराम से जेल खाने तशीव ले जाएए वहाँ आपको दिन में तारे नजर आएंगे दी उन्हाने मुझे क्यों बुलाया है? अंदर चलो वह आप ही सब कुछ बता देंगा लेकिन मैंने कोई गल्ती तो नहीं की तुम्हें अभी मालूम हो जाएगा गौरी पोलीस ने बाकेलाल को गरिफतार कर लिया है उसके घर से चौरी का माल मिला था और उसने ये भे कुबूल कर लिया है कि वो माला उसी ने तुम्हारे पल्लू में बाल दी थी अब तुम्हारी बेगुनाही का सबूत मिल गया है लो, पढ़ो पढ़ो मैं पढ़ नहीं सकती इसका मतलब ये है कि अब तुम आजाद हो आजाद? हाँ गरी चली नहीं मुझे यहां रहने दीजये आपको आश्रम की काम के लिए लोगों की जरूरत रहती है ना मैं आश्रम का काम करूँगी दीदी इन से कहिये, कि मुझे यहां रहने दे इससा यहां रहने दीजे बाबो जी अच्छी बात है अगर ये तुम्हें यही रखना चाहती है, तू रहो, जब तक हम तुम्हारे लिए को अच्छा घर नहीं ढूंड लेते, यहीं रहो जी, खुची शुक्रिया गुली, अब शीशे वीशे मत तोड़ना, बहुत महंगे, आठ रुपे चौदाने गज़, नहीं, दर्सन जी है, जी नहीं और सुनो, ये सब तुम्हारे लिए मुडली धर ने किया है, तुम्हें उसका शुक्रिया दा करना चाहिए मुझे नहीं शुक्रिया वुक्रिया चाहिए, भाईया शुक्रिया तुम्हे चाहिए, क्योंके तुमने दिमाग घुमाया है, नहीं मेरा मतलब है तुमने दिमाग लड़ाया है और मैंने जबान घुमाई है क्योंके लड़ाई तो फौज करती है और नाम कफ्तान का होता है क्यों गारी तुम्हारा क्या ख्याल है आप लोग बड़े हैं मैं बहुत छुटी हूँ मैं कुछ नहीं कह सकती आपने मैं आप जादो हूँ शरी यह ओवाँ हुआ जादो हुआ यह एक लंबी कहानी है बहुत लंबी कहानी विसकी कहानी जीजी एक छोटी सी गुटिया की कहानी सुना जीजी सुनीगी? हाँ सुहानी सुनो छोटी से बुडिया की कहानी ओ आए खुशियां भी प्यार किराहूं पर इतलाती हावाउं पर हमके गए बादर चांद बना पायल सच के बहार आई और जूमके लहराई सच के बहार आई और जूमके लहराई हसे आचनमी तारे पृत आई सुहानी सुनो छोटी सी बुडिया की लम्मी कहानी जैसे तारों की बात सुने रात सुभानी सुनो छोटी सी बुडिया की कहानी सच जी हुए आखिर हर मान के हर सपने गैर थी ए दुनिया और बन गए सब अपने सच जी हुए आखिर हर मान के हर सपने गैर थी ए दुनिया और बन गए सब अपने कित बली आहे हर फुल गई सब राहे कित बली आहे हर फुल गई सब राहे और खुल गई सब राही ये है जीवन की गीता और दिल की जबानी सुनो छोटी सी घुडिया की लंबी कहानी जैसे तारों की बात सुनी रात सुहानी सुनो छोटी सी घुडिया की कहानी जी नवस्ते आप इस आश्रुम की सुपड़न है जी कही है जी यहाँ एक लड़की रहती है पुत्री मैं दर उसे मिलना चाहता हूँ लेकिन किसलिए आपको उससे क्या काम है जी असल में बात यह है कि मैं उसके गौंका रहने वाला हूँ रिष्टेदार भी हूँ उसकी बुड़ी मा बेचारी बहुत बिमार है और उसने पुत्री के लिए एक संदेशा भेजा अगर आप इजाजर दें तो मैं उसे मिलना आपका नाम जी मेरा नाम चंदूलाल अच्छा आप यही ठाड़िए जी मैं जाकर उसे देखती है अच्छा आप यही ठाड़िए जी मैं जाकर उसे देखती है अरे पुत् pist-li! जल देख को रही है ПСТ-Lit वसस दबलभ पड़ी जलदि यह तो क्या कर रहा है चंदू? मैं तो तुछा में आया क्या था पुत्ली लेकर यह मिलकिया ए अच्छा मोका हाथ में आगया मदिन थेख फितरह प्या थेख तो सही इसे वही रख दे, वही रख दे इसे क्या मतलब? मतलब यह कि तू ये रूपया नहीं चुरा सकता रख दे वही नहीं तू अभी शोर मचा दूगी पागल ना बन पुतली, ऐसा मौका बार-बार हाथ नहीं आता आदा मैं इसमें तेरे लिए भी रख दूगा ये चंदू, ये आश्रंग का रूपया है, ये गरीबों की रोटी है, तो इसे नहीं ले जा सकता चाचा, नौसो चुहे खा के बिली हज को चली इससे वही रख देने तो मैं तुछी चांद से मार डा रूँगी अपनी शेकल तो आइने में देख ले, पड़ी आई है चांद से मार रहा है चंदू, जा चंदू, जा चंदू दीदी, दीदी दीदी चौर चौर बेट अपूली आज तुमने उस चोर को पकड़ने के लिए अपनी जान तक ही परवाना किया बाबजी मैं भी चोर थी मैं भी लोगों की चीज़े चुराय करती थी लेकिन मुझे ये मालूम नहीं था कि जिसके चोरी होती है उसके दिल पर क्या गुजरती है ये मुझे आज ही मालूम हुआ बाबजी आज जब मैंने उस शक्स को चोरी करते देखा तो मुझे यू लगा जैसे वो मुझे लूट रहा है इसलिए मैंने उसका पीछा किया पाबजी आज मुझे मालूम हुआ कि बुरा आदमी बनना कितना बुरा है शाबबाश पुटली शाबश आज तुम्हारे मुझे यह बात समकर मुझे कितनी खुशी हो रही है लेकर अगर तुम्हे कुछ वोजाता तू तो क्या होता पबजी दुनिया का बोज गाम होना बोज तुम पुतली हमें तुम पर नाज है सारे आईश्रम को तुम पर नाज है इसलिए नहीं कि तुम्ने आईश्रम का तीन हजार रुपया बजाया है बलके इसलिए कि आज नेकी की जीत हुई है ये सच्चाई की एक छोटी सी जीत है पुतली ये देखा तुम्हारे लिए मेरे लिए? हाँ पुतली इससे तुम फिर से जिन्दगी शुरू करो अपने पाउं पे खड़ी हो जाओ पाबजी गौरी गौरी देख मुझे बाबजी ने क्या दिया मेरी मशीन हाँ बहुत अच्छा हुआ हाँ गौरी बहुत अच्छा हुआ गौरी आज तक मैं लोगों की जेबे काटती रही हूँ अब फीने की कोशिश करूँगी क्या बात है इससे मेरे पिछले पाप कुछ दूल जाएंगे है नगौरी आज तुमने जो खून बहाया है उससे तुम्हारे सारे पाप दूल गए है पुटले चलो आज पुटले मुपले ठ्रूमारे सारे पली एड़is동 काटता है अब शहरू छोड़ थे व Executive जो तुम हो क्यों क्यारे चांत मेरे बीवी काहा है तुम्हारी बीवी यी रादा ओ छोड़ दो आने दो अच्छा तो तुम हो क्यों साथ क्या काम मेरी बीवी कहा है तुम्हारी बीवी जी क्या नाम है राधा ओ तू राधा तुम्हारी बीवी जी हाँ वो यही है उसे यहां मैं उसे गल ले जाओंगा पहले तुम यह बताओ कि वो तुम्हें छोड़ कर यहां जब यहां आई थी तो जखमी थी तुम उसके पती हो कर उसकी देखभाल नहीं कर सकते बलकि उसे डांटते हो, कोशते हो, पीटते हो वो मेरी बीनी है, मैं चाहूँ उसे जान समादा लो तुम्हें उसे यहां रखने का क्या हक है? इंसानियत का हक मैंने तुम जैसे इंसान बहुत देखे हैं तुम दुनिया के आखों में दूल चोक रहे हो तुम्हारा आशना में दोखा है अगर तुम ले मेरी वियुक को फॉरूं में साथ ना भेजा तो मैं तुम्हें जान से मार डालूँ है तुम मुझे मारना चाहते हो ने, आओ, मार डालू मेरी जिन्दगी को एएšी कीनती नहीं है मेरे मरने से किसी का नुकसान नहीं होगा अगर तुम सोचते हो के मैंने बाकई ही तुम्हारा कोई नुकसान किया है तो बेशक मुझे मार तुछू देखते क्या हो? मारो ना तुम इन्मातों से दुनिया को बेखूपर ना सकती हो, मुझे नहीं तुमने मेरी स्त्री को भागा दिया, तुमने मेरा घर उजाग तुमने मार दालूगा तुम सोचते हो कि हमने तुम्हारा घर उजाड दिया है लेकिन क्या ये भी मालूम है, कि अगर वो यहाँ ना आती तो क्या करती है तुम इसके ठेकदान नहीं हो, मुझे सब कुछ ना उलूम है तुम उससे कि मारे अंद्र हो गया, तुम्हें कुछ दिखाई नहीं देता आओ, चलो मैं तुम्हें बताता हूँ, तुम्हारी बीवी कहा है और क्या करेंगे इन बच्चों को देखते हो, इन में और दूसरे बच्चों में को फर्क दिखाई पड़ता है ये भी उनी की तरफ फूल जैसे हैं ना, बेदाख हैं ना, मासूम हैं लेकिन इन बच्चों में और दूसरे बच्चों में एक फर्क है इनके माबाप इने पैदा होते ही, खेतों में, सडकों पर, गंदगी के धेरों पर छोड़ गए थे, ताके चील, गीदर, कुटे इने नोच-नोच कर खा जाने जानते हो क्यों? क्योंकि ये अपने माबाप के पाद की जीती-जागती निशानिया है समाज इने नाजायस बच्चे का एकर पोकारता है, लेकिन समाज ये नहीं सोचता है, कि नाजायस बच्चे नहीं होते, नाजायस माबाप होते हैं हम इन बच्चों को यहां रखते हैं, क्योंकि हम इने जिन्दा रखना चाहते हैं, हम इने जमाने की ठोकनों से बचाना चाहते हैं, हम इने महसूस कराने चाहते हैं, कि दुनिया में इनकी भी कोई जगे है, इनके भी कोई अधिकार है, कौम कह सकता है, इन ही में से कोई अब देश के माते का तिलक बन जा है। आओ मेदेश कमला इस लड़की को देखते हो यह वित्तों मैंसे एक इजददार आदमी की बीवी है। इसका पती थोड़े दिनों के लिए किसी काम से बाहर गया। इसे अपने किसी रिष्टदार के पास छोड़ गया ताकि उसकी देखवाल कर सके। लेकिन उस नर्क शाइस ने जबरदस्ती इसकी इजदत का खून करना जा लेकिन इस बहादर लड़की ने अपनी इजदत को बचाने के लिए उस कंबख का खून कर लिया। उसे कख्ल के जुर्में गृफतार कर लिया गया। लेकिन कानून अंधा नहीं था، अदालत ने इसे निर्दोश ठा़ा है और इसे । बरी करती है। लेकिन इसके पती निर्दोश पनना ज़ैए उसने इस सिंदूर को कालक समझचकर इस पर थूप दिया। इस भुखर दें बाहर निकाल दिया। वेचारी सहरा ढूंटी ढूंटी है। हमारे पास आई है। मैं तुमसे पूछता हूँ अगर यह लटी यहां न आती है तो जानते हो इसकी कहा आलत होती है। आख, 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 आख इन तस्वीरों को देखते हो, इन गुल्हमों को देखते हो। जब यह यहां आए थी, तो कोई यतीन थी, कोई लावारिस थी, कोई बाल भिद्वा थी, कोई लुटी हुई कुमारी थी। अब इन सब की शादी हो चुकी है। और इन में से एक-एक को घर की लाच समझा जाता है। और इंडाव जवानों को देखते हो। इन में इंसानियत है, हिंबत है। इन्होंने समाज के ठुकाई हुए लड़कियों का उपनाया है। इन्होंने धूल में गिरीवी के उठाकर अपने सीने से लगाया। मैंने महान समझता हूँ। याशम हमने नहीं, तुमने बनाया। अगर दुनिया में तुम जैसे लोग नहीं होते, तो इस संसा की भी कोई जुरूरत नहीं। मुझे माफ कर दीजिए। मैं मा कही वह गला समझाता। मुझे गल्ती होगे। गलतियां इन्सानी से होते हैं। लेकिन इन्सान वो है। इसे अपने गलतियों पर अफ्सोस हो। बबीजी। देखो, कौन आया है। गर चल जाना। मुझे माफ कर देगा। इससे नीद आजाएगी और आप बहुत जल्द अच्छे हो जाएगे। लेकिन कुछ दिनों के लिए भी पूरा आराम करना होगा। काम आम बिलकुल नहीं। समझया। के लिए उस्तरा कि वरे आप देखोा। कैसे है बुधी। पहले से कुछ अच्छा है। लेकिन दिलकी बिमारी का कोई भरोसा नहीं। मालुम नहीं कब क्या हो जाए। सबर से काम लो, गौरी, हम करी क्या सकते हैं, भगवान से प्रात्न करो, कि वो जल्दी अच्छ हो जाए भगवान उनके लिए कुछ नहीं कर सकता, दीदी, भगवान अच्छ आद्मे के लिए कुछ नहीं करता हम यहाँ भगवान भगवान करते रहेंगे और वो वह खत्म हो जाएंगे गौरी, उन्हीं इसमन भगवान की नहीं, इंसान की जुरूरत है, हमारी जुरूरत है, मुझे वहाँ जाने दो दीदी नहीं गौरी, डाक्टर ने मना किया है, उनके पस कोई नहीं जा सकता भगवान और डाक्टर उनके लिए कुछ नहीं कर सकते, वह नी बचाने ही सकते दीजे, भगवान और डाक्टर उनके लिए कुछ नहीं कर सकते तू प्यार का सागर है तेरी एक भूद के प्यासे हम लटा जो जिया थू चले जाएंगे जहां से हम तू प्यार का सागर है तू प्यार का सागर है तेरी एक भूद के प्यासे हम तू प्यार का सागर है खायल मन का पागल पंची उलने को बेखरार पंक है कॉमल आक है धुदली जाना है सागर बार अब तू ही से समझा राह भूले थे कहां से हम तू प्यार का सागर है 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 बैठाओ बैठाओ गवरी मैं जानता हूँ तुम्हे मेरा कितना खायल है लेकिन मेरे लिए अब जिन्दगी और मौत में ज्यादा फर्क नहीं तुम्हारी जिन्दगी अभी शुरू हो रही है लेकिन लेकिन मैंने क्या किया है तुम्हे कुछ नहीं किया लेकिन गवरी हर लड़की को एक घर की जरूरत होती है उसे एक घर चाहिए जिसे वो अपना कह सके एक सहारा चाहिए जी हाँ समझती है और मैं ये भी जानती हूँ कि मेरा घर कहा है मेरा सहारा कौन है और मुझे किसके लिए जिन्दा रहना है तुम कुछ नहीं जानती है कुछ नहीं समझती है तुम मौत को जिन्दगी समझ रही हूँ खंडरों में घर बसाना चाहती हूँ तुम बिलकुल बागल हो गई आप उठीए नहीं, लेते रहे तुमें मेरा इतना ही ख्याल होता तो कभी ऐसी बात नहीं कहती है कभी ऐसी बात नहीं सूचती है मैं तुम्हारी जंदगी बनाना चाहता हूँ और तुम मुझे तबाह करना चाहती हूँ यही है न आपको क्या हो रहा है आप परिशान नहों यह लेदे रहे जब तक तुम अप्ता गेना वापस नहीं लेती है मुझे कभी चैन नहीं आएगा आप जो कहें मैं करने के लिए तेयार हूँ भगमान के लिए आप लेटे नहीं है बैटिये ना तुम बड़ी नादान हो गावी बड़ी नादान बैटर तुम्हे मेरा बहुत ख्याल है तुम चाहती हो मैं जल्द अच्छा हो जाओ तुम मेरी एक बात मानोगी आप जो कहें मैं करने के लिए तैयार हूँ पहले आप जल्दी अच्छे हो जाएए आप जो कहें मैं करूंगी वादा करती हूँ हूँ मैं वादा करती हूँ तो तुम किसी से शादी कर लो और अपना घर बसा लो शादी तुम ने बहुत मसीब्ते उठाई बहुत तोकने खाई अब तुम्हे एक खर की जरूरत है जहां तुम्हे खुशी मिले सुख मिले जिन्दवी मिले गाव गोरी आखो था झाई मुर्ली दार मु क्वा मुशे यहाई यही है भाए इहाँ क्या हिया मुशे जिसादमी के मुझे इतने दिनों से तलाश थी बो मुझे मिल गया तुम तुम मुर्ली मै言 तो भईया यहीन था मुझे कोई कुसूर हुआ किस बात का वाया जल्दी बताओ भया जल्दी बताओ सुनो डॉक्टर कहता न कि मुझे अराम की जरूवत है हाँ भया और तुम लोग भी कहा करते हो कि मुझे चुछ दिनों के लिए यहां से बाहर चले जाना चाहिए? बिल्कुर ठीक भाईया तो मैंने जाने का फैसला कर लिया है बहुत अच्छी बात है तो तुम चाहते हो भाईया के मैं भी तुम्हारे साथ चलू मैं अभी जाकर बांगता हूँ हम आज ही चलते ही मुझे अकेले ही जाना है अकेले जाओगे तो फिर मुझे क्यों बलाया भाईया सुना मुली तुम्हारे जिम्मे यहां एक बहुत स्रूरी काम है तुम्हें यही रहना होगा मेरी खादिर सब बकवास है भाईया मैं तुम्हे अकेला कहिना जाने दूँगा बताओ काम क्या है गवरी को जानते हो ना अच्छी तरह वो बहुत अच्छी लड़की है अच्छी? बहुत अच्छी उसने जिंदगी में बहुत मुसीब्त अफ़ाई है मुली अब उसे एक घर की जरूरत है एक साथी की जरूरत है बहिया यही बात मैं तुमसे कहने वाला था तुम गवरी को भी अपने साथ ले जाओ शादी का साव इंतजा मैं कर लूगा तुम कोई फिकर रंगान," — पाउड़ मत बनो मैं तुमसे दर्खास कर रहा हूँ तुम गवरी के साथ शाधी करो गया गौरी के साथ मैं शादी करूँगा, भाया तुम पागर हो गया हो नहीं मुर्ली, नहीं मैं चीख कर रहा हूँ आगर तुम्हें भी तु अपना घर बसाना है गौरी, मुहारे लिए बहुत अच्छी साथिं बनेंगा मैं जानता हूँ गौरी को मैं भी जानता हूँ मुझसे शादी करने से पहले वो खुदकुशी करनेगी क्यों? भाया, इसकी वज़ा तुम भी जानते हो और मैं भी जानता हूँ येखने उसने मेरे साथ वादा किया, मुर्ली वादा किया तुम उसे मजबूर करके उससे कोई भी बादा ले सकते हो लेकिन मैं जानता हूँ कि उसका दिल कहा है वो किसके लिए जिन्दा है बिल्कुल गलत वो मासूम वो नहीं जानती कि उसके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा अगर वो भाटक रही है तो हमारा फर्ज है उसे सही राखते पर लिया अगर तुम ने उसकी जबरदस्ति चादी किसी और के साथ कर दी तो भी उसकी जिंदी तबाह हो जागी भईया नहीं नहीं मुरली तुमारा खाल बिलकुल गलत है मेरा फियाल हमेशा घलत हो लेकिन भई आ इस बार तुम गलत हो तुम मुझे समधने के कोशिश करो गवरी के दिल को में में समझता हूँ और मैं खुद ना कोई देवता हूँ ना पत्थर हूँ मैं इस बारे में खुब सोचा है। और अब मुझे भई करना है, जो गवरी के लिए ठीक है, आश्रम के लिए ठीक है, इसलिए मैंने तुम्हारे सामने ही सवाल किया है, भईया, अगर मुझे मालूम हो जाये, वो सही हाथ में चली जाएगी, तो मुझे कुछ तमैनान हो जाये, अब मेरा चेंग तुम्हारे आइ भाग भाय। कि तुमने हजारो आदमीँ को जिंदगी दी, उन्हें जंदारान संगाया ह। अब खुधी जिंदगी से भाजना चाहते हो ! हाँ ! हम अल्य में भाजना चाहते हो ! अब मैं जिंदगी से और नहीं लड़ सकता। तुन्य मुड़ी को हार गा样 तुने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया अगर मेरे हां में तुम्हें पुशी है तो हां ही समझो गवरी ऐसे उदास क्यों बठी हो अब तो तुम्हें खुश होना चाहिए अब तुम्हारा भी अपना घर होगा तुम्हें भी सुख और आराम मिलेगा मुरली दर बहुत ही अच्छा आदिमी है गवरी वो तुमसे जरा मिलना चाहता है उसे अंदर भेज़ दो इसजी बाइव väldigt जलए मैं गवरी, देखो, मैं तुम्हेरे लिधा लाया हूँ तोफा बड़े काम की चीज है, किसी की शादी हो या सगाई, किसी का जनम दिन हो या तहवार, किसी को मसका लगाना हो या बेवकू बनाना हो, तो तोफा बड़ा काम आता है नहीं नहीं सब बक्वास है गौरी देखो मैं तुम्हारे लिए गहने और कपड़े लेकर आया हूं गौरी देखो गौरी उसका जमाब देती जाओ हाँ या ना समझी ये तुम जानती हो के तुम्हारी शादी तै हो चुकी है और ये भी जानती हो के शादी किससे हो चुकी है जी हाँ तुम खुश हो ना तो तुम यहां आराम से बैठी हो, शादी कर रही हो, खुश हो लेकिन यह उनका हुकम है उनका हुकम है, तुमने आज तक भाईया का हुकम कभी नहीं माना तो अब क्यों मानती हो, लड़कियों की खोपड़ी भी उल्टी होती है जब हुकम मानना चाहिए ता तब नहीं माना और जब नहीं मानना चाहिए, तो कहती हो यह उनका हुकम है, फर्मान है, आदेश है मैं क्या कहा रहा हूँ, कुछ समझ में आ रहा है सुनो, भाईया ने दूसरों के लिए अपने आपको तबाह कर लिया है वो दूसरों के लिए दिन रात काम करते रहे हैं अब उनकी तबियत बहुत खराब हो गई है और वो यहां से चले जा रहे है कहां? मानूम नहीं, यह उन्होंने किसी को नहीं बताया साथ कौन जा रहा है? वो किसी को साथ ले जाना नहीं चाहते, मुझे भी नहीं लेकिन उनका अकेले जाना ठीक नहीं है उन्हें रोकना चाहिए तो मैं अधनी देर से क्या बकवास कर रहा हूँ तुम्हीं उन्हें रोख सकती हो, तुम्हीं उन्हें बचा सकती हो मैं उनके लिए अपनी जान भी दे दूँगी जल्दी जाओ वरना वो चले जाएंगे जोरी ये मैं तुम्हारे लिए लाया था ले लो इसे अपने बड़े भाई का तुफ़ा समझो तुम्हारे बाबुची कहा है? बाहर गए कहा? घूमने कहते थे कि जाने से पहले एक बार समंदर दिखना जाते बहुत देर से गए है बहुत देर से गए है? जी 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 कहे वे ता? कुष्पं। यह चक्कर आ गया था, लेट गया लेकिन तुम यहां कैसे आई आप चले जा रहे थे ना, मुझे छोड़कर तो क्या तुमने? जी हाँ, मैंने फिर आपका हुकम नहीं माना तुमने वादा किया था कारी? मैंने वादा किया था, लेकिन अपने वादे से मुझे अपना जीवन जादा प्यारा है और मेरा जीवन है आप समझ गया? सुना का रही है? मैं अपकुछ नहीं सुनूँगी, आप जीएंगे, साब बरस जीएंगे अब आपको मुझसे कोई नहीं चीन सकता, मौत भी नहीं चलिए वापस उसी जीवन के रास्ते पर जो आपने मुझे दिखाया है अब हमारे सामने कोई सीमा नहीं उठिये झाल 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 एसी ही और सदा बहार फिल्में और गाने देखने के लिए आज ही डाउनलोड करें शिमार हुमी और सब्सक्राइब करें क्लासिक पैक